हाय, कैसे हो दोस्तों? मैं हूँ आपका अपना डॉक्टर DR NAVNEET KALRA और आज जो है एक अपने बेडरूम से वीडियो बनाने का और टॉपिक क्या है ये है। जी हाँ, यस, मखाना। हैशटैग क्या है? आज की हैशटैग लाइन है आ, खाओ मखाना और जाओ पखाना। <laughs> जी हाँ, यही हैशटैग लाइन है। मतलब अगर आपको कॉन्स्टिपेशन रहता है तो इससे ज़्यादा अच्छा फूड कोई नहीं है। इतना low cal high fibre diet कोई भी नहीं है। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन रहता है, कब्ज रहता है तो खाओ मखाना जाओ पखाना। <laughs> कैसा लगा मेरा ऐड? तो मैं पखाना होके आ रहा हूँ और बने रहिए मेरे साथ, मैं आ रहा हूँ अभी। और अबे और फायदे भी तो बताने इसके मखाने के, सॉरी पखान नहीं मखाने के, पखाने के तो पहले बोला था।
हाय दोस्तों, मैं आ गया वहीं से जहाँ से कोई आना चाहता नहीं है, मखाना सॉरी पखाना करके टॉयलेट में की सीट से उठ के आ गया हूँ आपके लिए, सिर्फ आपके लिए। आपके लिए मुझे क्या क्या नहीं करना पड़ता। और पहले के ज़माने में जब आपको याद होगा, जब फ़ोन नहीं होते थे तब जो जिन लोगों को कब्ज रहती थी, कॉन्स्टिपेशन रहती थी, तो वो क्या करते थे? मुझे आज भी याद है वो नब्बे का दशक, जब जहाँ मैं ठाकुरगंज में लखनऊ में रहता था एक शादी के बाद, तो वहाँ पे एक जो मकान मालिक था उसके बच्चे को कब्ज की भयंकर शिकायत थी और बिट्टू बैठा ही रहता था अंदर। तो माँ बाप आवाज़ लगाते, बिट्टू और बिट्टू कब निकलोगे? बिट्टू अभी निकल रहा हूँ मम्मी, अभी निकल रहा हूँ। वो बैठा ही रहता था दो दो घंटे, एक एक घंटा। तो यही आज टॉपिक है कि टॉपिक खाली कॉन्स्टिपेशन नहीं है, टॉपिक है मखाना। मखाना को मैं सुपर फूड बोलूँगा, सच बता रहा हूँ, मैं बोलूँगा सुपर फूड, क्योंकि इतने ज़्यादा यूज़ हैं और नन्ही से जान। और सच बताऊँ तो मैं इसको सुपर फूड क्यों बोलता हूँ, और वैसे इंग्लिश में इसको Fox Nuts बोलते हैं या लोटस सीड भी बोलते हैं। तो इसमें सबसे खास बात यह है कि हाई फाइबर डाइट है, कैल्शियम से भरपूर है, मैग्नीशियम है, फॉस्फेट है, सोडियम बहुत कम है, नमक बहुत कम है और ऑयली नहीं है बिल्कुल भी, इसमें फैट बहुत कम है और प्रोटीन बहुत है। तो मतलब जो जो चीज़ हमें चाहिए, जो बहुत ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस लोग होते हैं, जिनको जी भूख लगती है लेकिन उनको ये बड़ा डर रहता है कि कहीं वजन ना बढ़ जाए, कहीं वजन ना बढ़ जाए, तो जिन लोगों को बहुत वेट कॉन्शियस है, जिनको वेट लॉस करना है और उनको भूख भी लगती है, तो उनके लिए मखाने से ज़्यादा अच्छा कोई स्नैक है नहीं। आप क्योंकि बाकी जितने भी स्नैक्स हैं ना, आप देखेंगे तो ज़्यादा फ्राइड होते हैं। ये अकेला स्नैक मुझे लगता है जो रोस्टेड है, और भी हो सकते हैं। तो आज मैं बताऊंगा मखाने के बारे में कि 100 ग्राम मखाने में 350 कैलोरीज के आसपास होती है एनर्जी और करीब 9 ग्राम के आसपास प्रोटीन होती है, 15% हाई फाइबर होता है और 76% के आसपास इसमें कार्बोहाइड्रेट होता है। बाकी जो इसमें कैल्शियम होता है, फॉस्फेट होता है, पोटेशियम होता है, मैग्नीशियम होता है, नमक कम होता है, सोडियम कम होता है और हाइपो जो इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स है वो भी बहुत कम होता है। मतलब शुगर के पेशेंट के लिए भी बहुत अच्छा है। मतलब आपकी शुगर को अगर शुगर के पेशेंट को स्नैक खाना है तो उसके लिए इससे ज़्यादा अच्छा स्नैक्स मुझे नहीं लगता कोई है, इससे शुगर बढ़ती नहीं है। तो शुगर को बिल्कुल मेंटेन करके रहता है, नंबर वन। और जिनकी शुगर लो हो जाती है उनके लिए भी अच्छा है है ना, तो उनके लिए भी ठीक है। तो क्योंकि प्रोटीन बहुत है और आपकी बोन्स के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि कैल्शियम है, फॉस्फेट है, मैग्नीशियम है, तो बोन्स के लिए बहुत अच्छा है। और किसके लिए अच्छा है? मर्दानागन, मर्दानगी के लिए। तेरी मर्दानगी देखी कहीं नहीं। अबे भाई, जिन लोगों को आ, कुछ प्री मेंस्ट्रुअल मेंस्ट्रुअल बोल रहा हूँ यार, प्री मेच्योर एजुकुलेशन <laughs> की प्रॉब्लम है, फर्टिलिटी की प्रॉब्लम है मेल को, तो उनके लिए भी अच्छा फूड है। बताया जाता है कि इससे टेस्टोस्टेरोन रिलीज होता है। और क्या है? अच्छा, मखाने की तासीर, एक आयुर्वेद में बोला तासीर कैसी होती है? तासीर ठंडी होती है, लेकिन आप किसी भी मौसम में इसको खा सकते हैं। और एक कटोरी मखाना रोज़ खा सकते हैं, और रात को अगर खाएंगे तो नींद अच्छी आएगी, तो सुबह भी खा सकते हैं। और सुबह अब काम पे जाने से पहले अगर एक कटोरी खा लेना, इतना फीलिंग होता है कि मुझे किसी नाश्ते की जरूरत नहीं पड़ती। मैं सुबह एक कटोरी इसको अगर खा लूँ और साथ में चाय वगैरह पी लूँ तो मेरा आराम से टाइम पास हो जाता है, क्योंकि फीलिंग होता है, आपको बार बार भूख नहीं लगेगी इसको खाने के बाद, ना आपकी कैलोरीज बढ़ेंगी। तो एक तो ये फ़ायदा हो गया। वजन जिसको कम करना है या वजन के बहुत कॉन्शियस लोग हैं, मेरे जैसे सलमान खान टाइप के, अबे सलमान खान मेरे जैसे जो लोग हैं, स्मार्ट लोग, DR NAVNEET KALRA जैसे, उनके लिए सुपर फूड है। अच्छा, वो बहुत होगी ना तारीफ अपनी, तुम नहीं करते तो मैं क्या करूँ। अब मैं आपको बताऊंगा कि और किसके लिए अच्छा है। हार्ट के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि इसमें फैट बहुत कम है, फाइबर बहुत ज़्यादा है, और तो हार्ट के लिए बहुत अच्छा है। उसके अलावा किसके लिए? पेट के लिए तो मैं बता चुका हूँ, जिनको कॉन्स्टिपेशन रहता है उनके लिए हाई फाइबर डाइट है। स्किन के लिए बहुत अच्छा है, एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ बहुत होती हैं इसके अंदर, ठीक है। तो एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, तो इसलिए मैं जितना आपको लगता हूँ ना कि मैं स्मार्ट लगता हूँ, गोरा लगता हूँ, अच्छा लगता हूँ, तो इसमें इसका भी बहुत बड़ा हाथ है, इस फ़ोन का भी बहुत बड़ा हाथ है, इसमें फिल्टर लगा देता हूँ। सच बता दिया मैंने, राज बता दिया। सारी दुनिया फिल्टर मार मार के आगे बढ़ रही है भाई साहब। ज़िंदगी ने ऐसा फिल्टर मारा है, कोरोना ने ऐसा फिल्टर मारा है कि मैं क्या बताऊँ। चलो छोड़ो, मुझे होता है कि यार आपको अच्छा लगूँ तो क्या खुद को भी अच्छा लगूंगा। फ़ोन होता है किस लिए? फिल्टर मारने के लिए होता है। अच्छा, ये हो गया। अब एक इसमें खास बात होती है, कैम्फरफिनोल नाम का एक कंपाउंड होता है जो एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है। हमारी बॉडी में जितनी बीमारियां होती हैं, शुगर, बीपी, फलाना ढिमका, ये सब होती है इन्फ्लेमेशन के कारण, ठीक है। तो है ना जादू, एक छोटा सा छोटा सा बेचारा नियाना सा इतना सा होता है ये, और कितने काम आता है आपके, सोचिए। और इसलिए, और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है, एंटी एजिंग होता है, बुढ़ापा आने नहीं देता। आएगा क्या हमारे हिंदुस्तानी, हम तो पहले ही टपक जाते हैं। हमारा बुढ़ापा इसीलिए नहीं आता, हमारी एवरेज एज ही सारा पैंसठ सत्तर साल है, बुढ़ापा आएगा क्या? उनको देखो जापानी को अस्सी पचासी साल एवरेज एज है।
चलो, मैं अब अब जब मैं अस्सी साल का पहुंचूँगा, अगर मैं पहुँचा तो तो मैं आपको बताऊँगा कि मैं मैं एंटी एजिंग क्या क्या खाता था। तो ये काम की आज मैंने बात बताई आपको मखाने के बारे में तो मैंने बहुत सारे इसके फ़ायदे बता दिए। आपको फिर दोबारा से एक शॉर्ट में बताता हूँ स्किन के लिए बहुत अच्छा है, आपके पेट के लिए बहुत अच्छा है, आपके दिल के लिए बहुत अच्छा है, आपके दिमाग के लिए बहुत अच्छा है, आपकी फर्टिलिटी के लिए बहुत अच्छा है, आपकी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ के लिए बहुत अच्छा है और बोन्स के लिए, हड्डियों के लिए बहुत मजबूत है। तो बचा क्या? सब कुछ तो ले लिया भाई और लूट हो गया क्या इससे ज़्यादा? तो ये था मखाना और मैं जा रहा हूँ पखाना। <laughs> अबे कितनी बार जाएगा भाई? तो आप भी खाइए मखाना, अगर आप चाहते हो कि सुबह सुबह उठते ही आ जाए पखाना। मैं सच, एक बात मैं आपको राज, ये मजाक की बात नहीं है, मैं आपको सच बताता हूँ। मुझे कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती थी। अब आप कहोगे सर आपको कौन सी प्रॉब्लम है जो नहीं है? मैं सच बता रहा हूँ, मुझे कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती थी। मेरी ज़िंदगी का कोई भी राज आपसे छुपा नहीं है, तो ये भी क्यों छुपाऊंगा, अब नहीं है। उसका रीजन बताता हूँ कि मैंने एक दिन घर में पिन्नी बनवाई। पिन्नी पंजाब में पिन्नी बनती है। तो मैंने पिन्नी, सर्दियों की बात है, तो पिन्नी खाई, तो पिन्नी खाते ही अगले दिन मेरा पेट साफ। और मैंने कहा भाई इसमें क्या डाला? तो बता, बताया उन्होंने बादाम डाले, इसमें गोंद डाली, इसमें हमने मखाने डाले। मखाने का नाम तो सुनते ही मेरा दिमाग सटक गया। पता तो मुझे था, लेकिन मैंने कभी इतना ज़्यादा यूज़ नहीं किया था। हमारे घर में खा, मैं नहीं खाता था। तुम डॉक्टर दवाइयाँ ही खाते हैं, इससे ज़्यादा इनको कुछ अच्छी चीज़ें तो पता नहीं होती। तो मैंने कहा गुरु यार ये पिन्नी तो मैं नहीं खा सकता हूँ रोज़ रोज़, इतनी मीठा है, उसमें वेट बढ़ेगा। मैं कहा भाई मखाना छाट लिया मैंने, मखाना खाना शुरू कर दिया। आज तक भाई साहब पेट की कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, सच बता रहा हूँ। सुबह उठो तड़के फ्रेश धना धन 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 धन, ऐसा पखाना आता है भाई साहब, मलाई जैसा। कई मरीज ऐसे ही बताते हैं, डॉक्टर साहब टट्टी जो है ना चुर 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 करके आती है, चुर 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 करके आती है। डॉक्टर साहब टट्टी जो है ना यूं यूं घूम घूम के आती है जलेबी की तरह। डॉक्टर साहब ऐसा लगता है जैसे ना, जैसे बर्फी होती है ना, बर्फी मुलायम, वैसी टट्टी नहीं आती। मैं कहा साला तो अग्रवाल स्वीट वाला है क्या? डॉक्टर साहब आपको कैसे होता है? मैंने कहा तू बता ही ऐसे रहा है, लगी रहा तू अग्रवाल स्वीट वाला। मजाक है। अब अग्रवाल स्वीट वालों मेरे पे कोई केस मत कर देना, ये सिर्फ मजाक था, मजाक को मजाक रहने दो, मुझे चलने दो। और दिखता ना दिखता ना दिखता ना, अरे मखाना मखाना मखाना, भाभी तुम हो खुशियों का खजाना, जल्दी से खाओ मखाना, दिखता ना दिखता ना दिखता ना, ना ना दिखता ना दिखता ना दिखता ना। तो मैं चलता हूँ आज अपने घर से, अपने बेडरूम से। पीछे का मंजर, बारिश हो रही है, सुहाना मंजर है। तो जाते हुए एक गीत ना गाऊं, अब ये भी तो गीत ही था जो इससे पहले गाया।
क्या मौसम है ए दीवाने दिल, अरे चल कहीं दूर निकल जाए। क्या मौसम है ए दीवाने दिल, अरे चल कहीं दूर निकल जाए।
तो मैं जा रहा हूँ कहीं दूर निकलने के लिए, जहाँ कोई भी ना हो, सिर्फ बारिश हो और मैं हूँ और मेरी कार हो और साथ में छतरी हो। <laughs>